Hey guys, welcome to our channel. My name is Afsar and you watching Technical Afsar YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने Instagram Account को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं बट इंस्टाग्राम का कुछ प्रोसेस अभी चेंज हो चुका है जिसके वजह से बहुत सारे लोग अपने अकाउंट को डिलीट नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे आप आसानी से अपने अकाउंट को डिलीट कर पाएंगे एंड आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो चलो वीडियो में सबसे पहले आपको अपने आ, बता देता हूं क्या क्या प्रोसेस करना है। आपको अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहां पर आपको अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। देन आपको ऊपर थ्री लाइन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। आपको जो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। देन यहां पर आपको अपने अकाउंट की कंप्लीट सेटिंग देखने को मिल जाती है। तो इंस्टाग्राम ने काफी छोटा सा एक ऑप्शन यहां पर जो ला दिया आप लोगों के लिए, अगर आपको अपने अकाउंट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन को चेंज करना है या फिर अगर आपको अपने अकाउंट को अगर कंट्रोल करना है तो आपको अकाउंट सेंटर नाम से एक ऑप्शन दे दिया गया है। आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, जहां पर क्लिक करने के बाद आपको आप अपने अकाउंट को कंप्लीटली कंट्रोल कर सकते हैं। अब यहां पर सिंपली अगर आपको अपने अकाउंट को डिलीट करना है परमानेंटली तो यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अकाउंट का। आपको जस्ट अकाउंट सॉरी अकाउंट के नीचे आपको पर्सनल डिटेल का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जस्ट आपको इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आपके अकाउंट की पर्सनल डिटेल देखने को मिल जाएंगी कि आपने कौन सा ईमेल आईडी यहाँ पर यूज किया है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो हमको हमारे अकाउंट को अगर डिलीट करना है तो नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। तो आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। देन यहाँ पर ये आपको बताएगा कि अकाउंट आपको डीएक्टिवेट करना है या फिर डिलीट करना है, वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। डीएक्टिवेशन का प्रोसेस अलग है, मतलब प्रोसेस सिंपल है बट डीएक्टिवेशन उसको बोलते हैं कि भाई आपको अगर कुछ टाइम तक सोशल मीडिया से अगर ब्रेक लेना है तो आप अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। आपका अकाउंट किसी को भी नहीं दिखेगा, बट जब भी आप अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन करेंगे तो डायरेक्टली आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा, आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। बट अगर आप चाहते हैं कि आपका कंप्लीट डेटा डिलीट हो जाए, आपका अकाउंट किसी को भी ना दिखे, तो आपको अकाउंट डिलीट वाले ऑप्शन को चूज करना होगा। उसके लिए सिंपली मैं इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूं। देन यहां पर आपको बताएगा कि ये आपका अकाउंट है, यही वाला अगर आपको डिलीट करना तो ठीक है, अदरवाइज आप अपने दूसरे आईडी से अगर लॉगिन करेंगे तो आपको वो वाला अकाउंट शो करेगा। तो मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक करता हूं अपने अकाउंट के ऊपर। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आ चुके हैं कि अगर आपको अपना अकाउंट डीएक्टिवेट करना है तो आप ऊपर वाला ऑप्शन चूज करेंगे, अगर आपको अपने अकाउंट को डिलीट अगर करना है तो आप नीचे वाले ऑप्शन को चूज करेंगे। तो ये मुझे अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना है तो मैं जस्ट इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा। ये बता देगा कि भाई जितनी भी आपके अकाउंट के अंदर एक्टिविटी है, जैसे कि लाइक, वीडियो, रील्स, आपने क्या क्या पोस्ट की है, सब कुछ आपके अकाउंट से डिलीट हो जाएगा। तो हमको अगर डिलीट ही करना है तो जस्ट हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी हमको रीजन पूछेगा कि भाई क्यों आप अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर अपना कोई भी एक रीजन दे सकते हैं कि भाई मैंने अपना दूसरा अकाउंट बना लिया, या फिर मुझे प्राइवेसी कंसर्न है, या फिर बहुत सारे मुझे एड्स देखने को मिल रही है, तो आप कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं रीजन। तो मुझे यहाँ पर अभी कुछ नहीं, जस्ट देखो want to remove समथिंग कर के इसको, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है, या फिर आप कोई भी एक ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। जस्ट आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको बताएगा कि भाई आप अपने अकाउंट को डिलीट कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, I want to delete comment that left. तो यहाँ पर आपको ये सारी चीजें, सारी चीजें बता दी जाएंगी, बट हमको ये नहीं करना है। जस्ट कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपने पासवर्ड को एंटर करना है। जैसे आप अपने पासवर्ड को यहाँ पर एंटर करेंगे तो यह आपको बता देगा कि अब आपको कंटिन्यू कर देना है, आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो मैं अपने जस्ट यहाँ पर पासवर्ड को डाल देता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बता देता हूँ। सो गाइस, मैंने अपने पासवर्ड को यहाँ पर एंटर कर लिया। जस्ट कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये अब हमको बता देगा कि कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। तो आपको अगर अपने अकाउंट को परमानेंट डिलीट करना है तो आपको कंफर्म करना होगा। एंड यहाँ पर ये बता रहा है कि आज की जो डेट है वो 13 अक्टूबर है, सितंबर है, तो मेरा जो अकाउंट है वो 13 अक्टूबर को मतलब कि 30 दिन के बाद डिलीट होगा। याद रहे इन 30 दिन के अंदर आपको अपने अकाउंट को फिर से लॉगिन नहीं करना है। अदरवाइज अगर आप लॉगिन करते हैं तो आपका जो पूरा प्रोसेस है आपको फिर से करना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ना अकाउंट डिलीट करने के बाद अपने अकाउंट को जाकर चेक करते हैं कि मेरा अकाउंट डिलीट हुआ या नहीं। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम यही बोल रहा है कि जब भी आप अपने अकाउंट को लॉगिन करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो फिर से यहाँ पर वापस आ जाएगा। तो आपको अपने अकाउंट को 30 दिन तक लॉगिन नहीं करना है। अगर आप 30 दिन तक अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं अगर करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। आपकी complete information, complete detail Instagram से खत्म हो जाएंगी। तो इस तरीके से यहाँ पर जस्ट आपको डिलीट अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है एंड आपका जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। मुझे अभी यहाँ पर डिलीट नहीं करना है, जस्ट इतना ये फाइनल वाला प्रोसेस था, मुझे आपको बताना था, मैंने बता दिया। अब इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है, अगर कुछ चीजें अगर आपको नहीं समझ आ रही है तो नीचे आप कमेंट जरूर कर सकते हैं। सो होप करता हूं कि आपको वीडियो बढ़िया लगेंगे एंड सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। अब आपको सर्च नहीं करना होगा कि how to delete Instagram account permanently या फिर Instagram Account को परमानेंटली डिलीट कैसे करें। मैंने एक ही वीडियो के अंदर आपको पूरी समरी दे दी है। सो होप करता हूं कि आपको वीडियो बढ़िया लगी होगी एंड सारी चीजें समझ में आ चुकी होंगी। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। इसी तरीके की और इंफॉर्मेटिव एंड अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को से ऑन कर दो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.